भारतीय शेयर बाजार का जो फार्मा सेक्टर है वो काफी बुलिश है। अभी लास्ट संडे के दिन 28 जुलाई को हम एक लाइव स्ट्रीमिंग सेशन लेके आए थे जिसमें टॉप सेक्टर्स के बारे में चर्चा की गई थी। उसमें से एक फार्मा सेक्टर था और फार्मा सेक्टर के आने वाले दिनों में एक अच्छे रिटर्न की संभावना है, जैसा उसका प्राइस चार्ट नजर आ रहा है, chart patterns नजर आ रहे हैं। और एक स्टॉक अगर आपको याद होगा, इस चैनल के ऊपर में डिस्कस किया गया था फार्मा सेक्टर का, marksans pharma का स्टॉक। क्या आपने उसके वीडियो को देखा है? उस वीडियो में हमने marksans pharma की एक कॉम्प्रहेंसिव analysis की थी। वो वीडियो 17 मई को आया था। अगर आपने देखा है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट्स जरूर कीजिएगा, और अगर नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक दे दूंगा ताकि आप उसे आप देख सकें और समझ सकें कि होलिस्टिकली जो कॉम्प्रहेंसिव analysis की गई थी तो उससे क्या प्रतीत होता था कि ये स्टॉक आने वाले समय में अच्छा परफॉर्म कर सकता है। और वैसा कुछ हुआ भी। पिछले ढाई महीने के अंदर में उस स्टॉक ने करीब 22-23% का एक बेहतरीन रिटर्न दिया है। अब स्टॉक की बात करें तो वैल्यूएशन में फेयरली प्राइस नजर आ रहा है। जहां तक इसका ग्रोथ का जो फोरकास्ट है, तो अर्निंग का जो एस्टिमेटेड ग्रोथ है वो करीब 21% के आसपास है, वो भी अच्छा नजर आ रहा है। साथ में वैल्यूएशन जैसा मैंने बोला फेयरली प्राइस नजर आ रहा है और over the past one year earning करीब 18.2% से ग्रो की। अगर इसकी रिस्क analysis करें तो इसका करंट डिविडेंड यील्ड है करीब 0.29%, वो कवर्ड नहीं है फ्री कैश फ्लो से। तो इस वीडियो में हम इस स्टॉक का रिव्यू करें और जानने की कोशिश करेंगे कि क्या भविष्य में इसका price targets क्या हो सकता है, क्या स्टॉक आने वाले दिनों में एक multibagger स्टॉक साबित हो सकता है। इसकी technical analysis करेंगे, multi time frame technical analysis, और टॉप डाउन अप्रोच को अडॉप्ट करेंगे ताकि price action को हम बेहतर तरीके से समझ सकें, chart patterns को आइडेंटिफाई कर सकें और price targets को प्रोजेक्ट कर सकें। तो दोस्तों इस वीडियो को अभी से लाइक कर लीजिए, चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए नोटिफिकेशन के लिए ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें। साथ में दोस्तों ये बताना चाहूंगा कि, कि स्टॉक ने पिछले तीन महीने में निफ्टी 50 फ्रंटलाइन इंडेक्स को भी आउट परफॉर्म किया है और इंडस्ट्री या सेक्टर के इंडेक्स को भी आउट परफॉर्म किया है। तो चलिए स्ट्रेट अवे चलते हैं प्राइस चार्ट में, जहां इसकी technical analysis करते हैं।
ये marksans pharma लिमिटेड का मंथली प्राइस चार्ट है, जिस शेयर की हम analysis कर रहे हैं, जिस स्टॉक की हम analysis कर रहे हैं। पहले मैं ये दर्शकों को बता दूं कि ये जो रिकॉर्डिंग हो रही है ये 31 जुलाई 2024 को हो रही है, जब मार्केट लाइव है, रियल टाइम मार्केट। अब ये जुलाई का महीना समाप्त हो रहा है, तो ये जो मंथली कैंडल बन रही है ये ऑलमोस्ट कंप्लीशन की कगार पर है। यहां पर अगर देखें तो करेंटली ये प्राइस ट्रेड हो रहा है 204.5 और लास्ट वीडियो जो हम ढाई महीने पहले करीब लेके आए थे इस स्टॉक का, उस समय प्राइस थी 169.55 पे और करंट मंथ में इस स्टॉक ने 28.46% का एक शानदार रिटर्न दिया। तो पहले हिस्टोरिकल price action को समझते हैं ताकि भविष्य में क्या price targets होंगे marksans pharma share के, उसका हम आकलन कर सकें, उसको निकाल सकें टेक्निकल स्टडीज के अनुसार। तो यहां देखिए स्टॉक में 2012 के मई महीने में ये स्टॉक एक रुपए तीस पैसे का था और देखिए एक शानदार बुल मार्केट आया और वो वो समय था जब फार्मा सेक्टर बहुत तेजी से ऊंचाइयों पे जा रहा था। तो इस पीरियड में एक रुपए तीस पैसे का स्टॉक करीब एक सौ दस रुपए पे ये पहुंच गया। तो एक multibagger स्टॉक ये साबित हुआ उस पीरियड में, करीब 8000% का इसने रिटर्न दिया। और उसके बाद फिर बेयर मार्केट की शुरुआत हुई और यहां पर देखिए टिपिकल अक्यूमुलेशन फेज का निर्माण हुआ, रेंज बाउंड मार्केट बाहर आया और अब मार्केट का structure higher highs and higher lows का नजर आ रहा है। अब यहां देखें एक multi year rounding bottom pattern का ब्रेकआउट हुआ। अब ये सिग्निफिकेंट बात है, इसको समझना। चलिए मैं पहले हॉरिजॉन्टल लाइन खींच देता हूं। तो यहां देखिए मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन खींची, ये यहां पे प्राइस का रेजिस्टेंस था, यहां पे प्राइस फेल हो गई ब्रेकआउट देने में और उसके बाद प्राइस ने फिर ईएमए 55 पे सपोर्ट लिया, टिपिकल री अक्यूमुलेशन फेज का निर्माण हुआ और प्राइस ने तीन महीने तक कंसोलिडेट किया और उसके बाद इस राउंडिंग बॉटम पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ। ये कितने साल का राउंडिंग बॉटम पैटर्न था? अगस्त 2015 से बनना चालू हुआ और नवंबर 2023 में इसका डिसाइसिव ब्रेकआउट।
तो कई सालों का ये पैटर्न हो गया, करीब एट इयर्स का ये पैटर्न हो गया। तो यहाँ पर ये सिग्निफिकेंट बात है कि रिसेंट टाइम में क्या हुआ है, प्राइस ने करीब छह सात महीने तक कंसोलिडेट किया और इस कंसोलिडेशन बैंड के ये बाहर आ रही है, तो कहीं ना कहीं बुलिश फ्लैग का ब्रेकआउट होता हुआ नजर आ रहा है, जो कंटिन्यूएशन चार्ट है। अब हम कुछ और ड्राइंग को खींचते हैं ताकि price action को हम बेहतर तरीके से समझ सकें। पहले तो मैं ये रेजिस्टेंस के पिवट को ज्वाइन करता हूं। ये देखिए, मैंने रेजिस्टेंस के पिवट को ज्वाइन किया। इससे क्या प्रतीत होता है? ये प्राइस का रेजिस्टेंस है, प्राइस का रेजिस्टेंस है, प्राइस का रेजिस्टेंस है, और प्राइस की यहां तक जाने की संभावना काफी प्रबल है क्योंकि market higher highs and higher lows का फॉर्मेशन करेगा। तो ये ट्रेंड लाइन जो राइजिंग ट्रेंड लाइन है, ये एक रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगी। अब इसका ब्रेकआउट होगा कि नहीं होगा, फर्दर प्राइस में एक्सपेंशन होगा नहीं होगा, ये फिलहाल कहना मुश्किल। लेकिन एक और हम ट्रेंड लाइन अगर खींचते हैं, ये देखिए मैंने एक और ट्रेंड लाइन खींची, तो क्या नजर आ रहा है? एक ये राइजिंग वेज का स्ट्रक्चर बना रहा है, और अगर इस राइजिंग वेज का ब्रेकआउट होता है तो इसका बेस जो है काफी बड़ा है, इसका बेस जो है काफी बड़ा है, जो इस स्टॉक में पोटेंशियल रखता है कि एक multibagger स्टॉक साबित हो सकता है। फिलहाल हम कैसे टारगेट निकाल सकते हैं? यहां देखिए, ये राउंडिंग बॉटम पैटर्न का ब्रेकआउट है। तो अगर ये नेकलाइन है तो इस नेकलाइन की डेप्थ को नापें और इसको अपसाइड में अगर हम प्रोजेक्ट कर दें तो इसका टारगेट हम निकाल सकते हैं। तो देखिए, इसके हम अपसाइड को प्रोजेक्ट करते हैं तो इसका टारगेट 502 के आसपास निकल के आता है। करंटली ये 200 पे ट्रेड हो रहा है। अब प्राइस ऐसे जाएगी और ऐसे जाएगी या रेजिस्टेंस भी लेती है, तो हम इस ट्रेंड लाइन पे एक अलर्ट सेट करके रख सकते हैं, और अगर वहां प्राइस रिजेक्ट होती है तो शायद प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, या जो भी स्ट्रैटेजी है 50% प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। लेकिन अगर इसमें 100% एक्सपांशन का टारगेट अचीव होता है तो ये 1260 के आसपास जा सकता है। तो अगर हम पोटेंशियल रिटर्न की बात करें करंट मार्केट प्राइस से, तो पहले टारगेट में 125% के रिटर्न का पोटेंशियल है और सेकंड टारगेट में इसमें पोटेंशियल है 460% का। तो ये स्टॉक एक पोजिशनल व्यू के लिए अच्छा नजर आ रहा है। क्या यहां पर हम कुछ और ट्रेंड लाइन खींच सकते हैं? तो देखिए, मैं एक और ट्रेंड लाइन खींच रहा हूं, इसको ध्यान से देखिए।
और मैं एक और ट्रेंड लाइन खींच रहा हूं। मैं chart pattern को एक्सप्लेन कर रहा हूं विद इन chart pattern. यहां आप देखिए प्राइस का रेजिस्टेंस, प्राइस का रेजिस्टेंस, प्राइस का रेजिस्टेंस, और ये यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, प्राइस का सपोर्ट, प्राइस का यहाँ मल्टीपल सपोर्ट है। ये राइजिंग वेज का ब्रेकआउट हुआ है जिसका काफी अच्छा बेस है। अगर हम इस राइजिंग वेज के ब्रेकआउट के अनुसार टारगेट को प्रोजेक्ट करें तो इसका टारगेट कहाँ आता है, चलिए उसे प्रोजेक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो इसका टारगेट आता है 358। ये देखिए मैंने टारगेट निकाला 358। तो 358 में हो सकता है कि प्राइस में एक लॉस ऑफ मोमेंटम हो और करेक्शन की संभावना बढ़ती हुई नजर आए। यहां देखिए वॉल्यूम भी अच्छा खासा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, मतलब मार्केट के एक्सटेंट ऑफ पार्टिसिपेशन को ये इंडिकेट करता है। मोमेंटम की अगर स्टडी करें तो आरएसआई जो एक मोमेंटम इंडिकेटर है वो 60 के ऊपर नजर आ रहा है और स्टोकास्टिक जो है वो भी बहुत स्ट्रांग मोमेंटम को इंडिकेट कर रहा है। चलिए अब बढ़ते हैं वीकली प्राइस चार्ट में और इस एनालिसिस को आगे बढ़ाते हैं। अब यहाँ वीकली प्राइस चार्ट में देखें तो प्राइस ने कई सप्ताह तक एक रेंज बाउंड मूवमेंट दिखाया है और इसका यहाँ पे फाइनली ब्रेकआउट हुआ। तो ये एक अच्छे कंसोलिडेशन के बाद में प्राइस बाहर आ रही है। और प्रायर ट्रेंड को देखें तो बुलिश ट्रेंड है, higher highs and higher lows का मार्केट स्ट्रक्चर है। तो मार्कअप फेज में होने से भविष्य में भी प्राइस स्ट्रक्चर जो है higher highs and higher lows के रहने की संभावना है इस स्टॉक में। यहां देखिए जब ये ब्रेकआउट हुआ इस कंसोलिडेशन बैंड का, ये कंसोलिडेशन बैंड का, ये देखिए कंसोलिडेशन बैंड था, इसका जब ये ब्रेकआउट हुआ तो वॉल्यूम में सब्सटैंशियल राइज था और वॉल्यूम एवरेज वॉल्यूम से अधिक था। अगर हम मोमेंटम की स्टडी करें तो आरएसआई मंथली चार्ट में 60 के ऊपर है और वीकली चार्ट में भी 60 के ऊपर नजर आ रहा है, तो मोमेंटम काफी अच्छा नजर आ रहा है इस, इस स्टॉक में। तो यहां पर आ, अगर हम ब्रॉडली देखें तो ये एक प्रायर इंपल्सिव वेव है। मैं टारगेट अलग-अलग प्रकार से निकाल रहा हूं क्योंकि टारगेट हमेशा नोशनल होते हैं। किसी भी chart pattern के या टेक्निकल स्टडीज के जो टारगेट है वो मिनिमम एक्सपेक्टेड ऑब्जेक्टिव है। तो इसके हिसाब से अगर वेव एनालिसिस करें तो यहाँ देखिए इसने पहला टारगेट 127.2% एक्सपेंशन का लास्ट वीक में अचीव किया है और इस कारण से कुछ लॉस ऑफ मोमेंटम हम यहाँ देख सकते हैं। अगर थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन होता है या करेक्शन होता है तो फिर उसके बाद में जब ट्रेंड का रिजम्पशन होगा तो इसका अगला टारगेट 251.5 का निकल के आ रहा है। मार्केट इस तरह से वेवल फॉर्मेशन करता है, इंपल्सिव वेव, करेक्टिव वेव का फॉर्मेशन मार्कअप फेज में एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। अब बढ़ते हैं डेली प्राइस चार्ट में, इस एनालिसिस को आगे बढ़ाते हैं।
अब यहाँ डेली प्राइस चार्ट में अगर देखें तो ये शॉर्ट टर्म में एक डाउन ट्रेंड में आ गया था, market structure lower highs and lower lows का था। यहाँ पर प्राइस ने फाइनली यहाँ सपोर्ट लिया S M A two thirty three और एस एम ए 200 पर, और उसके बाद में शॉर्ट टर्म ट्रेंड का एक रिवर्सल होता हुआ नजर आया। यहाँ देखिए शॉर्ट टर्म ट्रेंड के अनुसार ये बॉटम नंबर वन है, बॉटम नंबर टू है। ट्रेंड जब भी शॉर्ट टर्म में डाउन हो या इंटरमीडिएट टर्म में डाउन हो या लॉन्ग टर्म में डाउन हो, हमें चाहिए रिवर्सल chart pattern. ये देखिए रिवर्सल chart pattern का अपेक्स था जिसका यहाँ ब्रेकआउट हुआ, तो ये एक आ, रिवर्सल chart pattern का ब्रेकआउट है जो डबल बॉटम का chart pattern है। और जब ये ब्रेकआउट हुआ तो देखिए सब्सटैंशियल सर्ज था वॉल्यूम में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इन सब स्टडी को समझना है। अब यहाँ देखिए शॉर्ट टर्म ट्रेंड बुलिश है, EMA 21, EMA 55 के ऊपर है। इंटरमीडिएट टर्म भी बुलिश है, यहाँ देखिए EMA 55, SMA 144 के ऊपर है और ये दोनों मूविंग एवरेज का स्लोप जो है इंक्लाइनिंग अप है, जो मार्केट के स्ट्रेंथ को दर्शाता है। इवन SMA 200 और SMA 233 का भी स्लोप अपसाइड नजर आ रहा है। तो टेक्निकल चार्ट फॉर्मेशन बहुत स्ट्रांग नजर आ रहे हैं। अगर हम डेली चार्ट में मोमेंटम को देखें तो यहाँ भी ये आरएसआई जो है, जो एक मोमेंटम इंडिकेटर है, वो 60 के ऊपर। तो हमने मंथली चार्ट में देखा, वीकली चार्ट में देखा और डेली चार्ट में, तो मोमेंटम इसका बहुत स्ट्रांग नजर आ रहा है, जो हमने अभी एक्सप्लेन किया आपको। अब ये देखिए पहले टारगेट के बाद ये जो 206 का टारगेट था, ये अचीव करने के बाद प्राइस कंसोलिडेट कर रही है और मे बी बुलिश फ्लैग का ब्रेकआउट अगर होगा तो अगला टारगेट 251 के आसपास निकल के आ रहा है। ये सारे टारगेट बड़े नोशनल होते हैं, मिनिमम एक्सपेक्टेड ऑब्जेक्टिव होते हैं किसी भी chart pattern के या टेक्निकल स्टडीज के। इस तरह के स्टॉक फॉर्मेशन में बेस्ट स्ट्रैटेजी होती है कि ट्रेंड को हम राइड करें और तब तक राइड करें जब तक कोई एक डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न हमें नजर ना आए। और डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न का ब्रेकडाउन जब हो जाता है तो शायद वक्त है प्रॉफिट बुक करने का, अगर आप पोजिशनल ट्रेडर हैं तो। तो ये स्टॉक को मैं अलग-अलग डायमेंशन से multi time frame technical analysis के आधार पे आपके समक्ष रखना चाहता था। ये कोई स्टॉक का रिकमेंडेशन नहीं है, आप स्वयं इसकी एनालिसिस करें और उसके बाद जब आप कन्विंस हो जाए उसके बाद ही डिसीजन लें कि आपको इसमें ट्रेडिंग करनी है या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना है या लॉन्ग टर्म पोजिशनल व्यू बनाना है, ये आपका चॉइस होगा। तो आपका क्या ओपिनियन है कि क्या जो टारगेट्स लॉन्ग टर्म के डिस्कस किए गए इस स्टॉक में, क्या उनके अचीव करने की संभावना आपको नजर आती है? अगर नजर आती है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। अगर आपको वो टारगेट अचीव होने की संभावना नजर नहीं आती है तो भी आप अपने ओपिनियन को इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में अवश्य लिखिएगा। देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे दोस्तों अतिशीघ्र।
Willing to succeed in the stock market? Join DK's Diamond Club channel membership for fundamental and technical analysis. Learn strategies and risk management to stay ahead of the curve. Join now and attend our weekly meetings every Sunday.